दोस्तों, अगर आपने ये बात नोटिस की होगी तो आपने ये जरूर देखा होगा कि पब्लिक बीते 3 सालों में थिएटर से कितना दूर हो चुकी है। वहीं इसके पीछे बॉलीवुड को भी बहुत दोष दिया जाता है, पर साउथ इंडस्ट्री के पुष्पा, KGF और RRR जैसी फिल्मों ने पब्लिक को वापस थिएटर में आने को मजबूर कर दिया है। बॉलीवुड के खराब कहानी और वही घिसे पीटे एक्शन सीन के कारण लोग उसे देखना पसंद नहीं करते थे, पर अब लोगों की सोच बदल रही है और पठान जैसी मूवी ने लोगों को फिर से थिएटर आने को मजबूर कर रखा है। वहीं नहले पे दहला मारते हुए Sunny Deol ने भी अपनी फिल्म gadar के सीक्वल gadar 2 के डेट को अनाउंस कर दिया है। इस फिल्म के डायलॉग ने हिंदुस्तान जिंदाबाद है, हिंदुस्तान जिंदाबाद था और हिंदुस्तान जिंदाबाद रहेगा, आज से 20 साल पहले थिएटर को स्टेडियम बना दिया था। वहीं लोग पागल हो रहे थे इस फिल्म को देखने के लिए। आज 23 साल बाद वह फिल्म फिर से बड़े पर्दे पर वापस आ रही है। फैंस के दिल को छू देने वाली इस फिल्म का खास बात यह है कि इस फिल्म के पार्ट 1 में जो जो किरदार थे वही किरदार इस फिल्म के पार्ट 2 में भी रहेंगे। इस फिल्म के किरदारों के साथ एक जरा से भी छेड़छाड़ नहीं की गई है और यही बात फैंस को और भी एक्साइटेड कर रही है। और इस फिल्म का रिलीज डेट भी बहुत खास रखा गया है। इस फिल्म का रिलीज डेट 11 अगस्त को रखा गया है और ऊपर से यह फिल्म पैट्रियोटिक है, जिसके कारण इस फिल्म की कमाई और भी ज्यादा बढ़ सकती है। अगर इस फिल्म का ट्रेलर में कुछ अच्छा दम रहा और लोगों ने इसे अच्छा रिस्पॉन्स दिया तो जाहिर सी बात है कि यह फिल्म आराम से 350 करोड़ के आंकड़े को पार करेगी और हो सकता है यह पठान जैसे मूवी के रिकॉर्ड को भी तोड़ दे। तो क्या दोस्तों, तो फिर क्या लगता है आपको, सनी पाजी की यह फिल्म कमाल कर पाएगी? और आप कितने एक्साइटेड हैं इस फिल्म को देखने के लिए, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं। धन्यवाद।